नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप सभी का एक सवाल है, जैसे कि आपको दिख भी रहा होगा, आप सब लोगों ने ये सवाल कमेंट बॉक्स में पूछा मुझसे और मैंने सोचा कि वीडियो बना के इसका जवाब दे दूं। सवाल ये है कि बहुत सारे ऐसे उम्मीदवार हैं जिनका यह Last Attempt है, तो क्या उनको BPSC TRE 3.0 देना चाहिए? क्योंकि आप सभी को पता है कि bpsc में आपको तीन ही मौके मिलेंगे और अगर आप उस दौरान सिलेक्शन ले पाते हैं तो ठीक है, वरना उसके बाद आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपने अभी का भी नोटिफिकेशन पढ़ा हो, उसमें भी यही बात लिखा था कि अभी आपको वर्तमान में भी यही स्थिति कि आपको तीन मौके दिए गए हैं, ठीक है। तो इसको लेकर बहुत सारे लोग परेशान हो रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि, अ, BPSC TRE 1 और 2 दे चुके हैं, तो क्या उनको TRE 3 देना चाहिए? क्योंकि ये उन बहुत सारे लोगों का ये Last Attempt है और उसके बाद वो हो सकता है कि bpsc का एग्ज़ाम दे ही ना पाए अगर उनका सिलेक्शन नहीं होता है। तो देखिए, यहाँ पे दो तीन चीज़ें समझने की ज़रूरत है कि तीन अटैम्प्ट का मतलब क्या है, ठीक है। ये इतना सिंपल भी नहीं है। तीन अटैम्प्ट आपने भी नोटिफिकेशन तो पढ़ा, लेकिन बहुत लोगों ने इसका कुछ और ही मतलब निकाला। तीन अटैम्प्ट का क्या मतलब है मैं समझाऊंगा अभी आपको, और एक छोटा सा एक तरीका बताऊंगा जिसके द्वारा आप ये पता लगा पाएंगे कि अगर आपका सचमुच में Last Attempt है तो क्या आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सबसे पहले बात मैं आपको बता दूं कि ये देखिए, bpsc जो ये तीन अटैम्प्ट की बात कर रही है, इसको लेकर आपको हो सकता है कि बहुत सारे न्यूज़पेपर के माध्यम से भी पता चला होगा, कुछ इंटरनल सोर्सेज हैं उनके थ्रू भी आपको पता चला होगा कि जैसा कि अभी बातचीत चल भी रही है कि जो ये अटैम्प्ट की जो लिमिट है उसको हटा दी जाएगी। लोग मांग भी कर रहे हैं कि जो लिमिट है इसको हटा देनी चाहिए और बहुत सारे सूत्रों से पता भी चल रहा है कि इसको हटा दिया जाएगा, लेकिन अभी तक कुछ कंफर्मेशन नहीं है। bpsc खुद कह रहा है कि ये डिसीजन जो है वो हम नहीं लेंगे, शिक्षा विभाग लेगा, ठीक है। वो फ्यूचर की बात है, क्या होगा क्या नहीं होगा, जो भी होगा आपके सामने उसका रिजल्ट रहेगा, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ देखिए, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि ये जो लिमिट वाली बात है ना, ये होनी ही नहीं चाहिए। क्योंकि देखिए, ये Teaching एग्ज़ाम ले रहे हैं, ये कोई गेजेटेड पोस्ट नहीं है जहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे टी-, अ, अ, टीचर सेलेक्ट करने हों जो कि, अ, बहुत ही ज़्यादा हाई, हायर क्वालिफाइड हो, मतलब कि जैसे यूपीएससी में होता है ना कि बहुत हायर क्वालिफिकेशन चाहिए, higher qualification in the sense qualities चाहिए होती है उनको, क्वालिटीज़ इन द सेंस कि वो डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज़ उनमें ज़्यादा हों। Teaching एक डिफरेंट चीज़ है, इसको यूपीएससी से कंपेयर नहीं करना चाहिए, यूपीएससी आईएएस से कंपेयर नहीं करना चाहिए, इट्स अ डिफरेंट थिंग, ठीक है। bpsc को समझना चाहिए कि आप Teaching, अ, की जॉब ले रहे हैं और क्वालिटीज़ टीचर आपको लेना ये आपकी जिम्मेदारी है। उसके लिए ऑलरेडी सी टेट बी टेट होता है, तो इतना कुछ होना काफ़ी है। ये तीन Attempt वाली चीज़ ना ख़त्म कर देनी चाहिए। ये बहुत सारे, इसकी वजह से बहुत सारे लोगों का जीवन जो है ना अंधकार में जा सकता है। क्योंकि देखिए बहुत सारे लोग इतने सालों से तैयारी करते हैं Teaching, जो खासकर जो Teaching प्रोफेशन में है, और वैकेंसीज बहुत कम निकलती है। हालांकि ये अभी पिछले दो तीन सालों से काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज आ रही हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं कि वर्तमान आगे भी ऐसा रहे। हो सकता है वैकेंसीज कभी कम हो कभी ज़्यादा हो। आप Attempt इतने लिमिटेड रखेंगे, हर एक का सिलेक्शन होना बहुत मुश्किल है। लेकिन ये जो लिमिट वाली चीज़ है ना, इसको हटा देना चाहिए। देखिए ये तो मेरा था पर्सनल ओपिनियन। मैं आपके सवाल का जवाब देना चाहूँगा सबसे पहले, लेकिन उससे पहले मैं ये समझाना चाहूँगा कि आखिर जो ये तीन Attempt की बात है ये क्या है। सबसे पहली चीज़ आप समझ लीजिए कि bpsc में जो वैकेंसीज हैं ये first to five, six to eight, nine to ten and eleven to twelve इस तरीके से निकली हुई है। ठीक है, ये आप सभी को पता होगा। अगर आप नोटिफिकेशन ध्यान से पढ़ेंगे ना तो उसमें साफ-साफ लिखा है कि एक उम्मीदवार किसी एक श्रेणी में सिर्फ तीन बार ही अप्लाई कर सकता है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप फर्स्ट टू फाइव में अप्लाई कर रहे हैं तो आपको तीन ही Attempt मिलेगा। सिक्स टू एट में कर रहे हैं तब भी तीन ही Attempt होगा, नाइन टू टेन में भी तीन Attempt होगा, इलेवन टू ट्वेल्व में भी थ्री Attempt होगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर मान के चलो पर्सन ए, मान के चलो पर्सन ए ये फर्स्ट टू फाइव में अप्लाई करता है, मान लो इसने टी आर ई वन और T R D two, T R E one और टी आर डी टू में इसने अप्लाई कर दिया, तो फर्स्ट टू फाइव में अब इसके पास एक ही मौका बचा है। ठीक है, लेकिन सिक्स टू एट और बाकी श्रेणी में अगर उसने अभी तक अप्लाई नहीं किया तो तीन तीन Attempts इन तीनों में अभी भी बचे हुए हैं। I hope आप समझ गए होंगे कि अगर कोई व्यक्ति अप्लाई कर रहा है तो उसको हर एक कैटेगरी में तीन तीन Attempt मिलेंगे। ठीक है, तो जिन लोगों का फर्स्ट टू फाइव में ये last Attempt है, बाकी कैटेगरीज में उनके पास अभी Attempt बचे हैं, या मान लो किसी ने first to five, six to eight में भी दो दो बार दे दिया है, उनके लिए इन दोनों कैटेगरी में last Attempt है, बाकी कैटेगरीज में उनके लिए ऑप्शन खुला है। लेकिन बाकी कैटेगरीज में जाने के लिए आपके पास उस हिसाब से क्वालिफिकेशन होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। I hope आप बात समझ गए होंगे। अब सवाल ये आता है जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट question भी है कि ये मेरा अगर last Attempt है भी, मान के चलिए फर्स्ट टू फाइव में ही आप एलिजिबल हैं और आपने दो Attempt दे भी दिया है, तो क्या तीसरा Attempt आपको देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? ठीक है, देखिए ये ना कुछ बातों पे डिपेंड करेगा। सबसे पहला तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिस पे डिपेंड करता है वो होती है नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ पे, कि नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ कितनी आई हुई हैं। जैसे कि अगर आप देखेंगे ना तो इस बार भी लगभग कहा जा रहा है कि सेवन एटी सेवन थाउजेंड के आसपास वैकेंसीज होने वाली हैं। बाकी देखते हैं एग्जैक्टली कितनी होंगी हमें नहीं पता है।
ठीक है, लेकिन इससे पहले भी T R E one, T R E two में बम्पर वैकेंसीज थी। जब वैकेंसीज ज़्यादा होती हैं सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग ये होती है कि आपकी प्रिपरेशन, ठीक है, आपकी प्रिपरेशन कैसी है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मान के चलिए आपने T R E one, T R E two दिया और आपकी, आपका जो स्कोर था वो कुछ ही मार्क्स से आप बच रहे थे हर बार, एक नंबर दो नंबर से, मतलब काफ़ी करीब थे, तो आपको ये Attempt देना चाहिए, क्योंकि अगर आपने अभी भी अपनी तैयारी कंटिन्यू रखी है तो I am sure कि आपका इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो आपकी प्रिपरेशन कैसी है, नंबर ऑफ़ वैकेंसीज कैसी हैं, इन पर भी डिपेंड करता है। अगर मान लीजिए नंबर ऑफ़ वैकेंसीज कम होती तो मेरा सजेशन होता कि आप इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन नंबर ऑफ़ वैकेंसीज अगर ज़्यादा हैं तो आपको ये देना चाहिए। सेकंड थिंग, अगर आपकी तैयारी कैसी है इस पर भी मैटर करता है। तैयारी अगर अच्छी नहीं है तो कोशिश करिए, कम समय में कर सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो स्किप करिए। अगर तैयारी अच्छी है तो इसको ज़रूर दीजिए, ठीक है, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये कुछ ऐसे सवाल हैं जिसको लेकर के मैं कहूँगा कि आपको ये एग्ज़ाम देना चाहिए। आपको इस चीज़ का इंतज़ार नहीं करना चाहिए कि पता नहीं bpsc ये लिमिट हटाएगी या नहीं हटाएगी Attempt वाली, इसमें आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। वो आयोग का डिसीज़न है, वो अपना विभाग जो है शिक्षा विभाग वो डिसाइड करेगा, ये आप और मैं डिसाइड नहीं कर सकते। उम्मीद करता हूँ आप अपने सवाल का जवाब जो है आपको मिल गया होगा। मेरा काम था अपने हिसाब से आपको चीज़ें समझाना। उम्मीद करता हूँ आप समझ पाए होंगे और जो भी डिसीज़न है वो सोच समझ के लेंगे। इस वीडियो में इतना ही रखेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो, तो दोस्तों तक शेयर मत करना मत भूलिएगा, और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अगली वीडियो में मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।